एक Crime Reporter जिसे Underworld अंदाउद इब्राहिम भी डरता था, जो Crime Reporter होने के बाद भी खबर के सिलसिले में कभी किसी पुलिस अधिकारी से नहीं मिला था, जिसने अपनी खबरों की इधार से महराष्ट के सबसे बड़े नेता बाला साथ ठाकरे को अपना दिवाना बना दिया था, यह कहानी है भारत के कैसे अखड राजनेता की, जिसने अपने करियर की शुरुवात पत्तरकारिता से की, जो आजदेश की राजनीती में चर्चा का केंद्र बना हुआ है, यह कहानी है संजे राउत की, वही संजे राउत जिने बीते दिनों एडी ने गिरफतार कर लिया है, इ स्केमरे के पीछे खड़े हैं, विशाल, इसके मंडल ग्रूप ऑफ इंसिटूशन्स, नर्सिंग, पैरमेजिकल, फार्मसी और मैनेजमेंट पाचे क्रमों के लिए मुफ्त ट्रेनिंग का उसर लेकर आया है, शात्र ओलाइन आवेदन भढ़ने के लिए www.skmgi.in पर जाएं अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर संपर्क करें। संजीर राउत के पास सबसे बहतर सोर्स हुआ करता था। अपने मजबूत सोर्स की वज़ा से सटीक खबरों को लिखने के कारण संजीर राउत काफी कम समय में प्रसिद्धी पाने में सफल होने लगे और क्राइम वर्ल्ड कर्ट की नब्ज को सटीक तरीके से पहचानने ल संजीर राउत के जीवन में बड़ा बदलाओ तब आया जब साल 1992 में सिवशेना के मुख पत्र सामना के लिए समपादक पत्र की भरती निकली अपने खबरों के कारण पहले से ही खासा चप्चा में रहने वाले संजीर राउत ने इस पद के लिए जब अपलाई किया तो य संजीर राउत को सामना पत्र का कारेकारी संपादक बना दिया आपको बताते कि संजीर राउत से पहले सामना के संपादक पत्र स्वयम बाला साथ ठाकरे विराजमान थे संजीर राउत के सामना के कारेकारी संपादक बनने के बाद सामना पूरे महाराष्ट में जाना जाने लगा संजे राउत के करेकारी संपादक होने के बाद सामना पत्रिका कापी लोग को प्रिये हुई और वक्त के साथ संजे राउत बाला साहब ठाकरे के और नजदीक आ गया तब से लेकर अब तक संजे राउत सामना को नहीं उच्चाईयों पर लेकर जाते रहे और सामना पत पर उनको उपनेता बनाया गया उसके बाद राज्य सभा पहुंचे हलांकि इस तौरान उन्होंने बिना किसी चहल कादमी के शुख सेना के लिए काम किया लेकिन साल 2019 में जब भारतिय जन्ता पार्टी और सिवसेना एक दूर उसरे से अलग हुए तो संजे राउत ने फ्रंट पूर्ट पर राजनीति करने की शुरुवात कर दी इस दौरान उद्धौ ठाकरे ने भी संजे राउत पर खूब विश्वास किया और साल 2019 महा अगाडी गटबंधन के लिए उद्धौ ठाकरे द्वारा संजे राउत को विशेस जिम्मेदारी दी गई लगबख सभी राजनीतिक पार्टियों में अच्छी पैट होने के कारण संजे राउत ने इस जिम्मेदारी का निर्वान बेहतरीन धंग से किया और महाराश्ट में महा अगाडी गटबंधन की सरकार बन गई सरकार का ने तृत्व सिवशेना कर रही थी लिहाजा संजे राउत का कद दिन बदिन और बढ़ता चला गया बीते दिनों जब महाराश्ट में राजनीतिक पुतल पुतल हुई और सिवशेना की 49 विधायकों ने अपनी ही पार्टी का दामन छोड़ दिया तब بھی संजे राउत ने उध्वर ठाकरे के हाथ पों मजबुती से ठामे रखा इस पूरे प्रकरण में संजे राउत में मजबुती के साथ उध्वर ठाकरे की और से मोर्चा संभाले रखा हलांकि तमाम राजनितिक उपलबनियों के बाद भी अब संजी राउत की मुश्किले बढ़ने वाली हैं पत्रा चौल गोटाले के प्रकरण में उन्हें इडी द्वरा गिरिफ्तार कर लिया गया है हलांकि इस दोरान महाराष्ट के पूरो मुख्तमंत्री उद्धौ ठाकरे संजे राउत के साथ मजबूती से खड़े होते दिख रहे हैं उद्धौ ठाकरे संजे राउत के घर भी गह थे और उन्होंने उनके परिवार वालों के से मुलाकात भी की थी कैसी लगे आपको यह हमारे रिपोट कमेंट वरक्स में जरूर बताये तो पेज को फॉलो कर लें और इस वीडियो को यूट्यूब पर दे ख सैनल को सब्सक्राइब को लाइक कर लें बहुत-बहुत धन्यवाद